अस्सलाम वालेकुम welcome back to the new video. तो आज मैं अगेन आ गई हूँ आप सबके लिए बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही चटपट सी रेसिपी के साथ। आज मैं बनाना सिखाऊँगी आपको phate hue dudh se kalakand बहुत ही इजी तरीके से। तो चलिए देखते हैं कैसे बनता है और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, स्टेप टू स्टेप फॉलो करेंगे तो kalakand बहुत ही मज़ेदार बनकर रेडी होगा। यहाँ मेरा जो है वो एक लीटर दूध फट चुका था। ये देखें इस तरीके से आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ मैंने एक मलमल का कपड़ा ले लिया है और नीचे एक बाउल रख दिया है। अब मैं अपना जो सारा फटा हुआ दूध है वो इसमें डाल दूँगी और इसको स्टेन कर लूँगी। यहाँ देखिए बिल्कुल अच्छी तरीके से बिल्कुल सारा ही हम इसमें ऐड कर देंगे। इसके बाद हम कपड़े को दोनों तरफ से पकड़ेंगे और इसका सारा पानी निकाल देंगे। बिल्कुल अच्छी तरीके से हम इसको स्टेन करना है, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं करना है। इतना करना है कि थोड़ा सा पानी इसमें रह जाए ताकि इसके जो दाने हैं वो अलग-अलग ना हों, बिल्कुल अटैच ही हो। बहुत ज़्यादा हम इसका पानी नहीं निकालेंगे। इस पानी से आप कढ़ी भी बना सकते हैं, इसको वेस्ट ना कीजिएगा। इसके बाद यहाँ देखिए इस कंसिस्टेंसी पर आपकी जो है वो होनी चाहिए। ये देखिए इस तरह। अब मैं एक कढ़ाई ले लूँगी जिसमें हम अपना ये जो है वो सारा फटा हुआ दूध ऐड कर देंगे। इस तरीके से इसमें अभी भी थोड़ा सा पानी है तो हम इसको प्रेस करेंगे चम्मच की मदद से थोड़ा सा और इसको फैला देंगे। यहाँ देखिए इस तरीके से आपको दिख रहा होगा, बिल्कुल जो अलग-अलग इसके दाने हो जाते हैं ये वो नहीं हुए हैं। इसी कंसिस्टेंसी पर आपको भी चाहिए। अब हम इसमें एक कप दूध ऐड कर देंगे और इसको जो है वो अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। दूध ऐड करने के बाद इसको हम पकाएंगे जब तक कि ये अपनी आधी क्वांटिटी में ना हो जाए, यानी कि इतना पकाना है कि ये जो है वो थिक सी कंसिस्टेंसी पर आ जाए। यहाँ देखिए बिल्कुल इस तरीके से हम इसको कंटिन्यूसली स्टिर करते रहेंगे और फ्लेम यहाँ मैंने जो है वो मीडियम रखी है। इसको थोड़ी देर के लिए हम मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। यहाँ देखिए इस तरह। यहाँ आप देख सकते हैं बबल्स आना स्टार्ट हो गए हैं इसमें और ये बहुत ही अच्छी तरीके से कुक हो रहा है। इसी तरीके से हम इसको कुक करेंगे, कंटिन्यूसली स्टिर करेंगे ताकि जो है ये चिपके ना और अच्छे से कुक हो। तकरीबन पाँच से दस मिनट हम इसको कुक करेंगे मीडियम फ्लेम पर।
आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कितनी पतली हो गई है। इसी कंसिस्टेंसी पर ये पकता रहेगा तो बहुत ही अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा। अब मैं इसमें ऐड करूँगी half cup sugar, half cup एक लीटर में बहुत होती है। अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो आप शुगर की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। इसको अच्छी तरीके से हम मिक्स कर देंगे ताकि जो चीनी अपना पानी छोड़ती है वो इसी में एब्जॉर्ब हो जाए। यहाँ देखिए बिल्कुल इसी तरीके से हमें इसको कंटिन्यूसली स्टर करना है। और इस पॉइंट पर हम जो है वो इसकी फ्लेम जो है वो थोड़ी सी हाई कर देंगे, यानी मीडियम हाई पर हम इसकी फ्लेम रखेंगे और इसको कंटिन्यूसली इसी तरीके से स्टर करते हुए पकाएंगे। तकरीबन पाँच से दस मिनट हम इसको पकाएंगे। अगेन आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, देखें कितना थिक होना ये स्टार्ट हो गया है। अब हम इसको पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पकाएंगे, बिल्कुल हाई फ्लेम पर। जब तक हम यहाँ पे थोड़े से जो है वो आलमंड्स क्रश कर लेंगे। यहाँ देखिए इस तरीके से मैं थोड़े से आलमंड्स ले रही हूँ, क्रश कर लूँगी। और यहाँ हमारा kalakand जो है वो रेडी हो चुका है। इसको एक बार मिक्स करेंगे और इसको स्टोव से हटा देंगे। यहाँ देखिए इस तरीके से मैंने आलमंड क्रश करके ट्रे में सेट कर दिए थे। हाफ ट्रे में इसलिए किए हैं क्योंकि kalakand की क्वांटिटी जो है वो कम है, हमें इसकी मोटी लेयरिंग करनी होती है, इसलिए ये इतनी ही क्वांटिटी में बनेंगे। अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना हो तो आप इस रेसिपी को डबल कर सकते हैं। अब एक स्पून की मदद से हम इसको इस तरीके से सेट करेंगे। ध्यान रहे कि थोड़ा सा मोटा बनाएं, इसकी जो लेयरिंग है वो मोटी होनी चाहिए, तभी kalakand मज़े का बनकर रेडी होगा। यहाँ देखिए इस तरीके से मैंने इसको सेट किया है। दो आवर्स के लिए अब मैं इसको छोड़ दूँगी। और यहाँ दो आवर्स के बाद हमारा kalakand बिल्कुल रेडी हो चुका है। देख सकते हैं आप कितना मज़ेदार बनकर रेडी हुआ है। देखा कितनी ईजी और कितनी झटपट तरीके से phate hue dudh से हमारा kalakand रेडी हो गया। उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करें, कमेंट करें और ऐसी मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।